तो दोस्तों, मैं आप सभी का हाथ जोड़कर स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel पर, और हमेशा की तरह आज फिर से मैं आप सभी के लिए एक बेहतरीन हॉरर स्टोरी लेकर हाजिर हुआ हूं। और आज की जो हॉरर स्टोरी है वो आज फिर से होने वाली है Wendigo की हॉरर स्टोरी। अब कुछ लोग कहेंगे कि भाई रोज़ रोज़ वेंडिगोस की हॉरर स्टोरी क्यों अपलोड कर रहे हो, तो भाई मैं कुछ नहीं कर सकता क्योंकि कमेंट्स इतने आते हैं कि भाई वेंडिगोस की हॉरर स्टोरी लेकर आओ, वेंडिगोस की हॉरर स्टोरी लेकर आओ, बहुत अच्छी लगती है। आप मेरा चैनल चेक कर सकते हैं, सिर्फ यही कमेंट्स आते हैं। तो फिर मैंने सोचा चलो यार मेरा फ़र्ज़ है आप सभी की जो विशेज़ है उसे पूरा करना, और आज मैं फिर से Wendigo की एक स्टोरी लेकर हाजिर हुआ हूँ। लेकिन अगर आप उन लोगों में से हैं जिन्हें कोई डिफरेंट टाइप की हॉरर स्टोरी सुननी है डिफरेंट टॉपिक पर, तो मेरे सेकंड और थर्ड चैनल पर कई सारी टॉपिक्स पर हॉरर स्टोरी अपलोडेड हैं। प्लीज़ आप वहाँ पर जाकर विजिट करें और कहानियाँ सुनें। तो मेरे वेंडिगोस लवर्स जो हैं वो अपने हेडफोन्स लगा लें और कहानी के बारे में मैं थोड़ा बहुत बता देता हूँ। कहानी जो है वो एक फॉरेस्ट रेंजर की है जिसके जंगल में एक क्रिमिनल गैंग जो है वो घुस जाती है और उसमें सीक्रेटली रहने लगती है। अब पुलिस वालों को जब इस बारे में पता चलता है तो वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में रिपोर्ट करते हैं। उसके बाद कुछ पुलिस वाले और फॉरेस्ट रेंजर जो है उन क्रिमिनल्स को पकड़ने के लिए जाते हैं। वो जंगल एरिया में बहुत ज़्यादा बड़ा होता है जिसके कारण उन क्रिमिनल्स को ढूंढने में फॉरेस्ट रेंजर्स को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन जब फॉरेस्ट रेंजर्स और पुलिस वालों को वो क्रिमिनल्स मिलते हैं तो साथ ही साथ उन सबको एक ऐसा दानव भी मिल जाता है जिसे मारना तो दूर, उल्टा उससे अपनी जान बचाना तक उन सभी के लिए मुश्किल हो जाता है। विक्रम एक ऐसा होनहार व बहादुर फॉरेस्ट रेंजर जिसके बहादुरी के किस्से पूरे डिपार्टमेंट में मशहूर थे, और इसलिए जितने भी फॉरेस्ट रेंजर थे उस डिपार्टमेंट में सबका रोल मॉडल विक्रम ही था। हर कोई उसी की तरह बहादुर व दिलेर बनना चाहता था। जब भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के पास कोई बड़ा काम आता तो सबसे पहले वहां के जो सीनियर्स थे उनकी नज़र विक्रम को ही ढूंढती, क्योंकि उन्हें पता था कि बड़े कामों को करने के लिए सबसे भरोसेमंद जो फॉरेस्ट रेंजर है वो विक्रम ही है। वैसे तो काफ़ी लंबे समय से सब कुछ शांत चल रहा था, विक्रम को कोई भी ऐसा बहादुरी का काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी।
एक दिन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जो हेड थे वो अपने ऑफिस में बैठे हुए थे और कुछ काम कर रहे थे। तभी अचानक से उनके ऑफिस का जो फ़ोन था वो बजने लगा। उन्होंने फ़ोन जो था वो उठाया तो सामने से आवाज़ आई, हेलो, मैं इंस्पेक्टर अजीत बोल रहा हूँ, आपके शहर का जो पुलिस स्टेशन है वहाँ से, और मुझे आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है, क्या आप दो मिनट दे सकते हैं? उसके बाद क्या था, वो जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के हेड थे उन्होंने कहा, जी हाँ, ज़रूरी काम के लिए मेरे पास समय ही समय है, आप बोलिए, आपको क्या बोलना है। तभी वो जो इंस्पेक्टर था उसने कहा, जी थैंक यू, बात कुछ ऐसी है कि अभी थोड़ी देर पहले मुझे हमारे शहर का जो सबसे बड़ा जेल है वहाँ के जेलर का फ़ोन आया था और वहाँ से हमें इन्फॉर्मेशन मिली है कि उनकी जेल से कुछ बहुत ही खूंखार अपराधी जो है वो भाग निकले हैं और उनके पास बहुत ही खतरनाक हथियार भी है। अब ये बात जो है वो पब्लिक नहीं करी गई है क्योंकि शहर में डर का माहौल बन जाएगा। गवर्नमेंट का ऑर्डर है कि हम उन अपराधियों को ढूंढकर उन्हें जल्द से जल्द मौत के घाट उतार दें या फिर उन्हें जेल वापस लेकर आए। अब हमने जो पूछताछ है पूरे शहर में जो है वो सीक्रेटली शुरू कर दी है, हमारे जितने भी गुप्तचर हैं उन तक बात पहुंचा दी है और हमारे जो कुछ गुप्तचर हैं उनका कहना है कि वो सभी अपराधी आपके जंगल में छुप कर रह रहे हैं और इसलिए हम चाहते हैं कि आप उन्हें ढूंढने में हमारी मदद करें। लेकिन एक बात का खास ख्याल रहे कि वो जितने भी अपराधी हैं वो बहुत ही ज़्यादा खूंखार है, उन्होंने दर्जनों मर्डर किए हैं, वो किसी की जान लेने से पहले मिनट भी नहीं सोचते। इसलिए आप किसी ऐसे ऑफिसर को हमारे साथ भेजिए जो बहुत ही ज़्यादा दिलेर हो और बहादुर हो। ये बात सुनकर वो जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के हेड थे उनके दिमाग में सिर्फ और सिर्फ विक्रम की जो छवि थी वो बनने लगी। उसके बाद उन्होंने कहा, जी आप बिल्कुल भी फिक्र ना करें, हमारे डिपार्टमेंट में बहुत ही बहादुर बहादुर फॉरेस्ट रेंजर हैं और मैं आपको एक ऐसे फॉरेस्ट रेंजर का साथ दूंगा जो आपकी पूरी सहायता करेगा उन क्रिमिनल्स को पकड़ने में। ठीक है, बस आप अपनी टीम को यहाँ भेज दीजिए, उसके बाद आगे की बात करेंगे। उसके बाद क्या था, विक्रम को बुलाया गया और वह अपने जो हेड थे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के उनके सामने पहुंचा। उन्होंने वही सारी बातें बताई जो उन्हें उस इंस्पेक्टर से पता चली थी। उसके बाद विक्रम ने कहा, ठीक है सर, मैं ये काम करने के लिए पूरी तरह से तैयार हूँ, बस आप मुझे ऑर्डर दीजिए और वहाँ जो टीम मेरे साथ काम करने वाली है उसे भेज दीजिए, मैं पूरी मदद करूँगा उन क्रिमिनल्स को पकड़ने की और उन्हें पकड़ के भी रहूँगा। उसके बाद क्या था, वो जो पुलिस स्टेशन से टीम थी पुलिस वालों की वो डिपार्टमेंट में पहुंची। तकरीबन दस पुलिस वाले थे और एक अकेला फॉरेस्ट रेंजर।
फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जो हेड थे उन्होंने सब इंट्रोडक्शन वगैरह करवाया विक्रम का, और विक्रम ने भी सबसे हाथ वगैरह मिलाया क्योंकि अब उन्हें एक बहुत बड़े मिशन को अंजाम देना था। उसके बाद उन सभी ने मिलकर प्लान बनाने का सोचा। अब वो जो पुलिस वाले थे उन्होंने विक्रम से कहा, देखिए सर, बात कुछ ऐसी है कि हमने बहुत सारे क्रिमिनल्स को पकड़ा है और बहुत सारों का एनकाउंटर भी किया है, इसलिए हमें जितने भी क्रिमिनल्स हैं उनसे डर वगैरह तो लगता नहीं है। और बात सिर्फ इतनी है कि हमें आपकी ज़रूरत सिर्फ इसलिए है क्योंकि जितने भी अपराधी हैं जिन्हें हमें पकड़ना है वो सभी जंगल में छुपे हुए हैं और हमें जंगल के बारे में कोई आइडिया नहीं है कि आखिर जंगल में कौन से जानवर हमें मिल सकते हैं, किन से हमें खतरा है और उन सभी खतरों से बचकर हम कैसे उन अपराधियों को पकड़ सकते हैं। आप सिर्फ इतना काम करिए कि हमारी सुरक्षा करते हुए जंगली जानवरों से हमें सिर्फ रास्ता दिखाते रहिए कि आखिर वो क्रिमिनल्स जो है वो कहाँ पर छुपे हो सकते हैं, और जैसे ही वो हमें मिलेंगे हम उन्हें ऊपर पहुँचा देंगे। अब आप बताइए कि इस जंगल में ऐसे कौन से इलाके हैं जहाँ पर वो छुप कर रह सकते हैं। उसके बाद क्या था, विक्रम के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और उसने कहा, ठीक है सर, मैं समझ गया, आप एक बहुत जाबाज पुलिस वाले हैं। ठीक है, अब मेरी बात सुनिए, मैं आपको एक मैप दिखाता हूँ। इस मैप को ज़रा ध्यान से देखिए। हमारा जो जंगल है वो 25 किलोमीटर के एरिए में फैला हुआ है और ये जितने भी आपको रेड स्पॉट दिख रहे हैं ये कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर हमारे जो फॉरेस्ट रेंजर है वो ज़्यादा आते जाते नहीं हैं। कारण यही है कि वहाँ पर कुछ खूंखार जानवर जैसे शेर वगैरह रहते हैं और वो फॉरेस्ट रेंजर्स के लिए खतरा बन सकते हैं, इसलिए हम वहाँ उन इलाकों से दूर रहते हैं। बाकी जितने भी इलाके हैं वहाँ पर हमारा पूरा कंट्रोल है। हमारे ऑफिसर्स बार बार वहाँ पर पेट्रोलिंग करते रहते हैं और रोज़ ही लगभग पेट्रोलिंग होती है, इसलिए हम इस बात की गारंटी तो देख सकते हैं कि इन इलाकों में वो अपराधी तो नहीं होंगे। बस ये जितने भी रेड स्पॉट्स हैं वहीं पर वो इलाके मौजूद हैं जहाँ पर वो अपराधी जो है वो छुपे हो सकते हैं। बट अब हमें जो है इस बात का भी ध्यान रखना है कि इन इलाकों में जानवर भी बहुत ज़्यादा खतरनाक हैं, ठीक है। बस उन जानवरों से बचकर हमें इन इलाकों में पेट्रोलिंग करनी है और उन अपराधियों को ढूंढना है। और अपराधी मिलते ही आपने तो बता दी दिया कि आप उनके साथ क्या करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद क्या था, सभी ऑफिसर्स जो थे, जो पुलिस वाले थे, वो भी ऑफिसर्स ही होते हैं एक तरह के, वो भी हंसने लगे कि हाँ भाई ठीक है, एनकाउंटर वगैरह कर देंगे। अब उन सभी ने मिलकर सिर्फ यही प्लान बनाया कि वो रात के समय उन इलाकों में जाएंगे जहां पर जंगली जानवर बहुत ज़्यादा मात्रा में रहते हैं और वो सभी जो इलाके हैं वो जंगल के रेड स्पॉट कहलाए जाते हैं, जहां पर ज़्यादा इंटरफेयर जो है डिपार्टमेंट का वो नहीं होता। बाकी जितने भी इलाके होते हैं वहां पर प्रॉपर पेट्रोलिंग जो है वो होती रहती है, इसलिए क्रिमिनल्स जो है वो वहां तो रह नहीं सकते। बाकी बचे रेड स्पॉट, किसी न किसी रेड स्पॉट में वो क्रिमिनल्स पक्का रह रहे होंगे, अगर गुप्तचरों की खबर जो है वो पक्की है तो। रात के समय उसके बाद कुछ जीप लेकर, दो तीन जीप लेकर उसमें पुलिस जो है वो सवार हुई और साथ ही साथ विक्रम भी जो था वो भी रवाना हुआ जंगल में। पहली बार वो जितने भी पुलिस वाले थे वो किसी जंगल में क्रिमिनल्स का एनकाउंटर करने के लिए जा रहे थे, इसलिए ये उनके लिए एकदम नया अनुभव था। रात को जंगल में अजीब अजीब कीड़े मकोड़े की जो आवाज़ें थी वो सुनाई दे रही थी पुलिस वालों को, और विक्रम जो है वो बेफिक्र होकर जीप जो है वो ड्राइव कर रहा था। साथ ही साथ पीछे जितनी भी जीपें थी उसमें एक एक फॉरेस्ट रेंजर जो था वो भी बैठा हुआ था और वो सिर्फ ड्राइवरिंग का काम कर रहे थे। बाकी जो पुलिस वाले थे वो बस इधर उधर देख रहे थे। सबके पास नाइट विजन ग्लासेस थे जिन्हें पहनकर उन्हें साफ साफ सब कुछ नजर आ रहा था। उन्हें बहुत सारे जंगली जानवर भी दिखे जिन्हें विक्रम ने आसमान में फायर करके डराकर भगा दिया और बहुत मुश्किलों के बाद उसके बाद वो सबसे पहले रेड स्पॉट पर पहुंचे जहां पर उन क्रिमिनल्स के होने की गुंजाइश हो सकती थी। उस रेड स्पॉट से तकरीबन 500 मीटर दूर ही सारी जीपें जो थी वो रुक गई और विक्रम ने कहा, अब हमें यहाँ से पैदल चलना होगा क्योंकि अगर हम इसके आगे गए तो उन्हें हो सकता है कि हमारी जीप की जो आवाज़ है वो सुनने में आ जाए और वो सतर्क हो जाए। इससे अच्छा हम पैदल चलें तो उन्हें पता नहीं चलेगा, हम अचानक से हमला करेंगे तो वो संभल भी नहीं पाएंगे। उसके बाद क्या था, सभी पुलिस वाले जो थे उन्होंने हाँ में सर हिलाया और अपनी अपनी जो बंदूकें थी उन्हें लेकर वो सभी आगे बढ़ने लगे। तभी आगे बढ़ते बढ़ते वो जैसे ही रेड स्पॉट में एंटर हुए तो उन्होंने एक बहुत बड़ा तालाब देखा जिसमें मगरमच्छ जो थे वो घूम रहे थे। उन मगरमच्छों को देखकर पुलिस वाले तो डर गए। फॉरेस्ट रेंजर्स के लिए तो ये आम बात थी, लेकिन पुलिस वालों को थोड़ा बहुत डर लग रहा था। तभी अचानक से कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में किसी ने कुछ सोचा नहीं था। एक झाड़ी जो थी वो अचानक से बहुत जोर से हिलने लगी। ऐसा लगने लगा जैसे उस झाड़ी में कुछ है। और वो जो फॉरेस्ट रेंजर्स थे उन्होंने अपनी जो गन थी वो उस झाड़ी की तरफ पॉइंट कर दी और बाकी फॉरेस्ट रेंजर और पुलिस वाले आसपास देखने लगे। एक मिनट तक उस झाड़ी में जो हलचल थी वो होती रही और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जितने भी फॉरेस्ट रेंजर थे सबकी नज़र उस झाड़ी पर थी। बाकी पुलिस वाले कोशिश कर रहे थे कि वो इस इलाके में छानबीन करे कि आखिर वो क्रिमिनल्स कहाँ हो सकते हैं। तभी वो जो झाड़ी में हलचल थी वो होना बंद हो गई और जितने भी रेंजर्स थे उन्होंने अपनी बंदूक जो थी वो नीचे करी।
तभी अचानक से उस झाड़ी में से एक बहुत ही बड़ा बाघ जो था वो निकला और उसने एक फॉरेस्ट रेंजर पर हमला कर दिया। वो सभी फॉरेस्ट रेंजर्स कुछ कर पाते उससे पहले ही उस बाघ ने उस फॉरेस्ट रेंजर की गर्दन जो थी उसे पकड़ा और उसे झाड़ियों में खींचता हुआ ले गया। विक्रम ने बिना कोई देरी किए उस बाघ के ऊपर बहुत सारी गोलियां चलाई, लेकिन जंगल जो था वो बहुत ज्यादा घना था और वो बाघ और वो बाघ उस फॉरेस्ट रेंजर को लेकर कहाँ उस जंगल में गायब हो गया, फॉरेस्ट रेंजर्स को कुछ पता ही नहीं चला। पुलिस वालों ने जब ये सब देखा तब तो उनकी हालत जो थी वो खराब हो गई और उस जंगल से सिर्फ और सिर्फ वो जो फॉरेस्ट रेंजर था जिसे बाघ ले गया था उसके चिल्लाने की जो आवाज़ थी वो गूंजने लगी। अब फॉरेस्ट रेंजर जो थे वो उसे बचाने के लिए जंगल में गए तो, लेकिन तब तक बहुत ज़्यादा देर हो चुकी थी। वो बाघ जो था वो उस फॉरेस्ट रेंजर को मार चुका था। ये सब कुछ इतनी जल्दी हुआ कि कोई कुछ समझ ही नहीं पाया, ना ही फॉरेस्ट रेंजर्स और पुलिस वाले तो एकदम सदमे में आ गए थे, क्योंकि उन्होंने इतना भयानक नज़ारा कभी देखा नहीं था। उन्होंने खूंखार अपराधियों का सामना किया था, खूंखार जानवरों का नहीं। उसके बाद क्या था, विक्रम की जो गोलियां थी वो उस बाघ को लग चुकी थी और उस बाघ का भी मरना तय था, क्योंकि अगर वो जिंदा बच जाता तो उसके मुंह तो इंसान का खून लग ही गया था, और अगर ऐसा रहता कंटिन्यू तो वो बाघ इंसानों को मारना शुरू कर देता। इसलिए उस बाघ को भी मारना ज़रूरी हो गया था। उस बाघ को वहीं पर खून से लथपथ छोड़कर वो आगे की ओर बढ़ गए और अपनी जीप में बैठ गए। उस इलाके को पूरी अच्छी तरह से छानबीन करके देख लिया गया और डिपार्टमेंट में ये बात पहुंचा दी गई कि ऐसा ऐसा हो गया है। डिपार्टमेंट में भी बहुत दुख का माहौल जो था वो बन गया। अब पुलिस वाले और फॉरेस्ट रेंजर्स वापस जीप में बैठकर अगले रेड स्पॉट के लिए निकल गए। अब पुलिस वालों को अच्छी तरह से समझ आ गया था कि वो जंगल के रेड स्पॉट जो है वो कितने ज़्यादा खतरनाक हैं, वहाँ पर जाना और छानबीन करना कितना मुश्किल भरा काम है। तकरीबन पाँच किलोमीटर बाद एक और रेड स्पॉट आया और वहाँ पर सभी जो पुलिस वाले थे वो उतरने से डर रहे थे, क्योंकि अभी अभी उन्होंने अपनी आंखों के सामने इतना भयानक नज़ारा जो था वो देखा था। लेकिन अब मिशन पर आए हैं तो कुछ ना कुछ तो करना ही है, इसलिए जैसे तैसे डरते हुए वो सभी रेड स्पॉट के अंदर घुस गए। अब फॉरेस्ट रेंजर्स के लिए तो सब आम बात थी, इसलिए वो भी थोड़ा बहुत डरे तो थे, लेकिन अब क्या ही कर सकते थे। बाकी मिशन पूरा करने के लिए वो भी रेड स्पॉट के अंदर घुस गए। वहां पर उन्होंने देखा कि एक दलदल इलाका था जहां पर पैर रखते ही कोई भी आदमी अंदर एकदम समा जाए।
और डराने वाली बात तो ये थी कि वो दलदल एकदम आम ज़मीन की तरह लगता था। ऐसा लगता था कि जैसे नॉर्मल ज़मीन है, कोई भी ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर किसी का पैर पड़ जाए तो डायरेक्ट सीधा वो दलदल उसे अंदर खींच लेता था। उस दलदल का जो एरिया था वो तकरीबन 500 मीटर में फैला हुआ था। उसके बाद वो जो पुलिस वाला था उसने कहा, अरे यहाँ पर तो कोई कुछ कर ही नहीं सकता, यहाँ पर कोई नहीं रह रहा होगा, इस दलदल में कौन रहेगा। उसके बाद वो जो विक्रम था उसने कहा, आपकी बात ठीक है, यहाँ पर कोई भी क्रिमिनल सरवाइव कर ही नहीं सकता, लेकिन फिर भी हमारी ड्यूटी है कि हम अच्छी तरह से इस इलाके को देख लें, बाकी वापस चलते हैं। उसके बाद थोड़ा बहुत इधर उधर देखने के बाद जब वहाँ पर उन्हें कुछ भी नहीं मिला तब उन्होंने सोचा कि चलो वापस चलते हैं, और वो सभी वापस जा ही रहे थे। तभी गलती से एक पुलिस वाले का जो पैर था वो दलदल में पड़ गया और उसका जो आधा पैर था वो उस दलदल के अंदर समा गया। वो पुलिस वाला चिल्लाने लगा। विक्रम जैसे ही उस पुलिस वाले के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर वहां पहुंचा तो उसने देखा कि उसका लगभग लगभग आधा शरीर जो था वो उस दलदल में घुस चुका था और वो जितना अपने आप को बाहर निकालने की कोशिश कर रहा था वो उतना अंदर धंसता चला जा रहा था। तभी अचानक से विक्रम जो था वो भागता हुआ अपनी जीप के पास गया और उसने अपनी जीप से एक बड़ी सी रस्सी जो थी वो लेकर आया। उस बड़ी सी रस्सी को उसने उस पुलिस वाले के पास फेंका और विक्रम ने कहा, कोई भी आसपास मत जाना क्योंकि कहाँ पर दलदल है कुछ पता नहीं चल रहा है। इससे अच्छा है कि सब वापस आ जाओ, वापस आ जाओ, जितने भी हो सब वापस आ जाओ। उसके बाद क्या था, सभी पुलिस ऑफिसर्स और वो जो फॉरेस्ट रेंजर थे वो सभी जो समतल जमीन थी जहां पर पक्का यकीन था कि हाँ भाई ये जमीन ही है, वहां पर पहुंच गए और विक्रम ने वो जो आदमी था पुलिस वाला उसकी तरफ रस्सी फेंकी। रस्सी जैसे ही उस पुलिस वाले ने पकड़ी तो सभी ने मिलकर थोड़ी बहुत ताकत लगाई और वो जो आदमी था पुलिस वाला वो दलदल से बाहर आ गया और उसका तो पूरा हालत जो था वो खराब हो गया क्योंकि उसने अभी अभी मौत को देखा था। उसके बाद विक्रम ने कहा, आप ठीक तो हैं? वो पुलिस वाला जोर जोर से हाँफ रहा था। उसे बैठाया गया जीप में और वहां से नेक्स्ट रेड स्पॉट की तरफ चल दिया गया। हर रेड स्पॉट पर कोई ना कोई भयानक खतरा, वो भी जानलेवा। अब ये बात तो पुलिस वालों को समझ आ गई थी। अब उन्हें क्रिमिनल से ज्यादा उन जंगल के रेड स्पॉट से डर लग रहा था।
विक्रम जो था वो बहुत ही ज़्यादा बहादुर था, इसलिए उसके दिमाग में मिशन कैसे पूरा होगा यही सब चल रहा था। और जितने भी बाकी लोग थे उनके दिमाग में ये था कि आखिर अगले रेड स्पॉट पर उन्हें क्या मिलने वाला है। अब जो रेड स्पॉट था वो लास्ट रेड स्पॉट था, क्योंकि बाकी के जो रेड स्पॉट्स थे वहां पर जाना अपनी मौत को दावत देने के बराबर था, क्योंकि हर जगह सिर्फ और सिर्फ दलदल और भयानक नदियां ही थी जहां पर कोई भी इंसान रह ही नहीं सकता था। सिर्फ एक ऐसा ही रेड स्पॉट बचा था जहां पर कुछ जंगली जानवर रहते थे और वहां पर थोड़ा बहुत समतल ज़मीन भी थी जहां पर कोई क्रिमिनल जो है वो सरवाइव कर सकता है। तकरीबन 10 किलोमीटर जीप चलने के बाद में हमेशा की तरह 100 मीटर पर तकरीबन जीप जो थी वो रोक दी गई, क्योंकि मजबूरी थी। अगर वो जीप को लेकर आगे चलते तो जीप की जो आवाज़ थी वो क्रिमिनल सुन लेते, इसलिए 100 मीटर दूर ही उन्होंने जीप को रोक लिया और वो सभी वापस जीप से उतर गए। सारे जो पुलिस इंस्पेक्टर थे और फॉरेस्ट रेंजर्स जो थे वो आगे बढ़ने लगे और तभी एक फॉरेस्ट रेंजर को दूर कुछ लाइटें जलती हुई नजर आई। उन लाइटों को देखकर उस फॉरेस्ट रेंजर ने कहा, सर वहां पर देखिए, वहां पर कुछ लाइटें जल रही हैं। अगर मैं सही से देख पा रहा हूं तो वो शायद कुछ झोपड़ी जैसा नजर आ रहा है। उसके बाद क्या था, विक्रम ने अपनी नजरें जो थी वो पैनी करी और उसे भी वो झोपड़ी जो थी वो नजर आ गई। वो झोपड़ी एक बहुत ही घने जंगल वाले एरिया में बनी हुई थी और साफ साफ पता चल रहा था कि उस झोपड़ी में कोई रह रहा है। उसके बाद क्या था, विक्रम ने कहा, देखिए सर, हमने उन क्रिमिनल्स को ढूंढ लिया है, अब आप बताइए कि आप क्या करना चाहेंगे। अब आप अकेले जाएंगे या फिर आपको हमारी मदद की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद वो जो पुलिस ऑफिसर था उसकी हालत तो पहले ही खराब हो चुकी थी। वो भयानक दलदल देखकर, अपने साथी को दलदल में फंसता हुआ देखकर, उस फॉरेस्ट रेंजर की मौत को देखकर वो पहले ही दहल चुका था। इसलिए उसने कहा, मुझे आपकी ज़रूरत है। ये जो जंगल है कदम कदम पर जान का खतरा है और अगर हम किसी भी खतरे में फंस गए तो हम पहले ही मर जाएंगे, तो उन क्रिमिनल्स को क्या मारेंगे। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप आगे आगे चले और हमारा मार्गदर्शन करें कहाँ पर खतरा है। उसके बाद उस झोपड़ी के पास पहुंचते ही हम अंधाधुंध फायरिंग कर देंगे और उन क्रिमिनल्स को मार देंगे। विक्रम जो था वो समझ गया कि हाँ भाई, इसकी हालत जो है वो ख़राब हो चुकी है और उसके पास कोई दूसरा रास्ता भी नहीं था। इसलिए विक्रम ने कहा, ठीक है, आप सभी मेरे पीछे पीछे चलिए और अलग अलग डायरेक्शन में फैल जाइए। उसके बाद क्या था, उन सभी ने दो दो का जोड़ा बनाया। वो जो सबसे सीनियर इंस्पेक्टर था वो विक्रम के पास चला गया और बाकी जितने भी थे उन सभी ने भी जोड़ा बना लिया।
उसके बाद वो सभी उस झोपड़ी के पास पहुंचे और उन्होंने पूरी तरह से चारों ओर से उस झोपड़ी को कवर कर लिया। अब बस इस बात का इंतजार था कि उसके अंदर वो क्रिमिनल्स हैं या फिर नहीं, ये बात कंफर्म करनी थी। इसलिए एक छोटा सा जो पत्थर था वो उन्होंने दरवाजे के पास फेंका और दरवाजे पर जैसे ही वो पत्थर लगा तो दरवाजे के उस पार से, मतलब झोपड़ी के अंदर से किसी आदमी के चलने फिरने की आवाज़ जो थी वो आने लगी। तभी खिड़की में नज़र आया कि वो जो आदमी था वो वही क्रिमिनल था जो जेल से भागा हुआ था। उसके बाद क्या था, अंधाधुंध गोलियां जो थी वो चलनी शुरू हो गई। चारों तरफ से उस झोपड़ी के ऊपर फायरिंग होने लगी। वो पुलिस वाले और फॉरेस्ट रेंजर मिलकर बंदूकों से फायर कर रहे थे और इतनी ज़्यादा गोलियां जो थी वो उस झोपड़ी पर चली, जिसकी वजह से पूरी झोपड़ी जो थी वो छलनी हो गई। अब झोपड़ी कोई सीमेंट वगैरह की तो थी नहीं, वो कोई नॉर्मल चीज़ें थी जिनसे मिट्टी वगैरह उसी से झोपड़ी बनाई गई थी। इसलिए सारी गोलियां जो थी वो सारी झोपड़ी में चली गई और अंधाधुंध गोलियां चलाने के बाद उन्होंने फैसला किया कि अब वो झोपड़ी में जाकर देखेंगे। धीरे धीरे करके सारे जो फॉरेस्ट रेंजर थे और उसके बाद वो सभी झोपड़ी के अंदर घुस गए और उन्होंने अंदर देखा तो तीन जो क्रिमिनल्स थे उनकी लाशें पूरी तरह से छलनी हो चुकी थी और वो वहीं पर खून से लथपथ पड़े हुए थे। तीनों को आइडेंटिफाई कर दिया गया, लेकिन अभी घबराने वाली बात थी क्योंकि दो अपराधी जो थे वो अभी जिंदा थे। टोटल पांच लोगों का गैंग जो था वो भागा था। इसका मतलब दो लोग भी यहीं कहीं होंगे। सबकी नजर उन दो अपराधियों को ढूंढ रही थी। तभी अचानक से विक्रम ने देखा कि एक अपराधी जो है वो वहां से भागता हुआ जा रहा है। उसके बाद विक्रम बिना कुछ सोचे समझे ही उस अपराधी के पीछे भागने लगा और दूसरा अपराधी भी उस पुलिस ऑफिसर को नजर आ गया और वो भी उस अपराधी के पीछे भी भागने लगा। विक्रम और वो पुलिस ऑफिसर अजीत दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में चले गए और बाकी के जो लोग थे वो भी आपस में बट गए और उन दोनों के पीछे पड़ गए ताकि वो दोनों जिंदा ना बचे। वो सभी विक्रम और वो पुलिस इंस्पेक्टर अजीत उन दोनों क्रिमिनल्स को पकड़ने के चक्कर में इतने ज़्यादा अंधे हो गए कि उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया कि आखिर वो कहाँ भाग रहे हैं, किस डायरेक्शन में भाग रहे हैं। बस वो भागते गए। तकरीबन एक किलोमीटर तक उन क्रिमिनल्स का पीछा करते करते वो दोनों आगे आ गए और एक टक्कर पर उन दोनों की मुलाकात जो थी वो हो गई। पीछे पीछे बाकी भी जो फॉरेस्ट रेंजर और पुलिस वाले थे वो आ रहे थे, लेकिन जो सबसे हेड थे वो आगे आगे उन क्रिमिनल्स का पीछा कर रहे थे।
अब अंधेरे की वजह से और साथ ही साथ घने जंगल की वजह से वो दोनों क्रिमिनल्स कहाँ गायब हो गए, अब ना ही विक्रम को पता चला, ना ही उस सीनियर इंस्पेक्टर अजीत को। अब दोनों साथ में मिल तो गए थे, लेकिन दोनों हाफ रहे थे और दोनों बहुत ज़्यादा टेंशन में थे कि अगर वो कहीं भागते हुए जंगल के बाहर पहुंच गए तब उन्हें पूरे शहर में ढूंढना पड़ेगा। इसलिए वो दोनों फिर से उस डायरेक्शन में भाग ही रहे थे, तभी अचानक से उन्हें उन दोनों की ही चीखने की आवाज़ सुनाई दी और वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ थी। ऐसी आवाज़ जैसे उनको किसी ने मार दिया हो। अजीत और वो जो विक्रम था फॉरेस्ट रेंजर, उसने अपने पीछे देखा तो जितने भी उनके साथी थे वो सभी पीछे थे। तो अगर वो सभी वहां पर हैं तो आखिर उन दो क्रिमिनल्स को मारा किसने? अब अजीत को ये लग रहा था कि कहीं वहां पर भी कोई बड़ा सा बाघ तो नहीं है जिसने दोनों को मौत के घाट उतार दिया हो। और यही बात उसने विक्रम से कही और विक्रम ने कहा, हाँ हो सकता है कि वो दोनों किसी बाघ के चपेट में आ गए हों और अगर ऐसा हुआ तो उनकी लाशें ढूंढना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा और हमें प्रूफ भी तो देना है कि वो दोनों मर गए हैं। उसके बाद क्या था, वो बहुत घबराते हुए आगे बढ़ने लगे। उनके सबके हाथ में बंदूक थी और वो एकदम सोच कर बैठे हुए थे कि कहीं से भी बाघ का हमला हो सकता है और बाघ का हमला होते ही उन्हें फायर करना है। तकरीबन सौ मीटर जैसे ही वो आगे बढ़े अपनी टीम के साथ तो उन्होंने देखा कि वहाँ पर कोई बाघ वगैरह नहीं था, क्योंकि अगर बाघ वगैरह होता तो वहाँ पर पैरों के निशान वगैरह बने होते, लेकिन वहाँ कोई भी ऐसा निशान वगैरह नहीं था। अब उन्होंने देखा कि वहाँ उस क्रिमिनल का कटा हुआ सर पड़ा हुआ है। अब ये बात देखकर वो सभी एक दूसरे की तरफ देखने लगे कि आखिर ये किया किसने। अब विक्रम और अजीत दोनों सोच में पड़े हुए थे। वो दोनों को सोच पाते उससे पहले ही उनके सर पर कुछ गीला गीला टपकने लगा। वो गीली गीली चीज क्या थी ये पता करने के लिए उन्होंने अपना हाथ सर पर रखा और उंगली पर वो चीज लेकर अपने हाथ को देखा। उन्होंने देखा कि उनके सर पर खून गिर रहा था। अब उनकी नज़र ऊपर गई और उन्होंने टॉर्च की रोशनी करके आसमान की ओर देखा तो पेड़ पर उसी क्रिमिनल का जो धड़ था वो लटका हुआ था और उसी के धड़ से खून जो था वो टपकता हुआ विक्रम व उस अजीत के सर पर गिर रहा था।
अब वहां पर मौजूद हर शख्स डर गया, क्योंकि बाघ वहां पर था नहीं और उस पूरे जंगल में बाघ के अलावा कोई ऐसा खतरनाक जानवर नहीं था जो इतना भारी भरकम इंसान को मारकर उसे पेड़ पर ऐसे टांग दे। अब बाघ ने ये सब नहीं किया तो किसने ये सब किया, ये एक बड़ा सवाल बन चुका था सबके लिए। तभी अचानक से वहां पर दूसरा क्रिमिनल भागता हुआ आया और उसकी जो हालत थी वो ऐसी थी जिसे देखकर उन पुलिस वालों को भी दया आ गई। उसने देखा कि उस क्रिमिनल के दोनों हाथ नहीं थे और उसके दोनों हाथ एकदम कटकर अलग हो चुके थे। वो जो कंधे थे वहां से खून बह रहा था और वो पैरों के बल भागता हुआ चिल्लाता हुआ उन पुलिस वालों के पास आकर जमीन पर गिर गया और गिड़गिड़ा कर कहने लगा कि मुझे मुझे बचा लो, मुझे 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 उम्र कैद के लिए जेल में डाल दो, मुझे जेल में डाल दो उम्र कैद के लिए, लेकिन मेरी जान बचा लो, मेरी जान बचा लो। और ये कहते कहते ही उसकी जो जान थी वो निकल गई, क्योंकि दोनों हाथ कटने की वजह से कंधों से इतना खून बहा था कि उसका जिंदा बचना मुमकिन ही नहीं था। अब ये सारी चीज़ें देखकर उन सभी फॉरेस्ट रेंजर और ऑफिसर जो थे उनकी आंखों में डर बैठ गया और तभी वहां पर भारी भारी कदमों की जो आवाज़ें थी वो आने लगी, जैसे वहां पर कोई दानव आ रहा हो। सभी ने अपनी जो बंदूकें थी वो साइड कर दी। अब उन्हें पता था कि आखिर उन्हें क्या करना है। तभी अचानक से कदमों की जो आवाज़ थी वो आना बंद हो गई और सभी देखने लगे कि आखिर वो किसकी आवाज़ थी, किसके कदम थे वो। जब वहां पर उन्हें कोई नहीं मिला तब डरे तो वैसे ही हुए थे लोग। उन्होंने सोचा कि चलो यहां से निकल जाते हैं और रेड स्पॉट तो वैसे ही एरिया है, तो वापस आना जाना तो होगा नहीं, इसलिए अपनी जान बचाओ और वहां से निकल जाओ। उसके बाद सभी वहां से पीछे मुड़े ही थे, तभी उन्हें वापस से एक भयानक नज़ारा देखने को मिला। एक फॉरेस्ट रेंजर के सर पर एक बहुत गीली और चिपचिपी सी चीज़ जो थी वो आकर गिरी और उस चिपचिपी सी चीज़ से उसका जो पूरा सर था वो कवर हो गया और उसे बहुत ज़्यादा घिन आने लगी। आखिर वो चिपचिपी हुई चीज़ क्या थी, ये देखने के लिए जब उन सभी ने अपनी गर्दन ऊपर घुमाई तो उन्हें नज़र आया कि एक पेड़ पर तकरीबन आठ फुट का पतला सा दानव, जिसकी ज़बान जो थी वो लार से पूरी लपलपा रही थी, उसी का लार उस फॉरेस्ट रेंजर के सर पर गिरा था।
और उस दानव को देखकर सभी के जो हाथ थे वो कांपने लगे और सबने कपकपाते हुए हाथों से ही उसके ऊपर फायरिंग शुरू कर दी। उस आदमखोर पर मुश्किल से दो तीन गोलियां ही लगी होंगी और गोलियां लगने के बाद वो वहां से कूदकर दूसरे पेड़ पर जाकर चिपक गया। उसके बाद उन्होंने उस पेड़ पर फायरिंग करी तो वो दूसरे पेड़ पर जाकर चिपक गया। ऐसे करते करते उस दानव ने उन सभी की जितनी गोलियां थी सब खत्म कर दी और उनके पास वैसे ही कम गोलियां बची थी क्योंकि उन्होंने उस झोपड़ी पर अंधाधुंध फायर किया था। और जब सारी गोलियां खत्म हो गई तो वो जो दानव था उसकी ज़बान और ज़्यादा लपलपाने लगी उन सभी को देखकर। अब वो जितने भी लोग थे सभी डर चुके थे और अपनी अपनी जान बचाने के लिए इधर से उधर भागने लगे। किसी को कोई मतलब नहीं था कि आखिर वो किस काम के लिए आए हैं और वो अपनी जान बचाने के चक्कर में बस सारी टीम वगैरह को छोड़कर इधर उधर भागने लगे और यही उनकी गलती थी। वो दानव उन सभी के पीछे पड़ गया और उसने दो तीन लोगों की जान भी ले ली और सबको मारकर उसने खा भी लिया। उसके बाद अजीत जो था वो तो अपनी ड्यूटी छोड़कर भाग गया। उसके बाद वो जो विक्रम था उसने वही काम किया जिसके लिए वो जाना जाता था। उसने अपनी बहादुरी की पहचान देते हुए उस आदमखोर को भड़काना शुरू कर दिया और उस आदमखोर को अपने पीछे भागने पर मजबूर कर दिया। भागते भागते बहुत मुश्किल से विक्रम जो था वो अपनी जीप के पास पहुंच गया और वो आदमखोर विक्रम का पीछा करते हुए उसके पास आ रहा था। विक्रम ने अपने दिमाग में ही सोच लिया था कि अब उसे क्या करना है और उसके अलावा उसके पास कोई दूसरा रास्ता था भी नहीं। उसने तुरंत अपनी जीप को चालू किया और फुल स्पीड से उस दानव को अपने पीछे लेकर वहां से निकल गया। बाकी के जितने भी लोग थे वो सभी वहीं पर बेबस और लाचार रो रहे थे कि आखिर ये सब क्या हो गया, इतने सारे जो लोग थे वो मारे गए और इतनी बुरी तरह से मारे गए थे, उनकी लाश देखना भी मुश्किल हो रहा था। उनमें से एक ने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में कॉल किया और उसके बाद वहां से उन्हें कहा गया कि उस रेड स्पॉट से जितना जल्दी हो सके निकल जाओ। उसके बाद क्या था, दूसरी तरफ विक्रम पूरी स्पीड के साथ ऊपर वाले का नाम लेते हुए उस आदमखोर को अपने पीछे भगा रहा था और वो आदमखोर भी विक्रम को अपना शिकार बनाने की लालच में उसके पीछे पीछे भाग रहा था। अब अपने टीममेट्स को बचाने के चक्कर में विक्रम उसे अपने पीछे तो लेकर आ गया था, लेकिन अब उसे थोड़ा बहुत डर लग रहा था कि जो कुछ भी उसने सोचा है वो वो कर पाएगा या फिर नहीं। लेकिन अब सोचने का समय नहीं था, सिर्फ करने का समय था या फिर अपनी जान देने का। विक्रम ने फिर ज़्यादा कुछ नहीं सोचा, वो उसे एक और रेड स्पॉट वाले इलाके में लेकर चला गया। अब विक्रम जो था उसने एक ऐसा रिस्क लिया जिस रिस्क में उसकी जान भी जा सकती थी। उस पूरे रेड स्पॉट एरिया में वही खतरनाक दलदल था जिसमें पहले एक पुलिस ऑफिसर फंस चुका था। अब वो जो विक्रम था वो अपनी जीप लेकर उसी इलाके में पहुंच गया था और वहीं पर उसी दलदल के पास में उसने अपनी जीप को रोक दिया और एक झाड़ी के पास जाकर छुप गया। उस आदमखोर के पीछा करने की जो आवाज़ थी वो अभी भी आ रही थी और तभी वो आदमखोर उस जीप की जो लाइट थी उसे देखता हुआ उस जीप के पास पहुंच गया और अपनी निगाहें आसपास दौड़ाने लगा कि आखिर विक्रम कहां पर है। उस आदमखोर को ऐसे खुद को ढूंढते हुए देखकर विक्रम की भी जो बहादुरी थी वो कम पड़ने लगी और उसके हाथ पैर कांपने लगे। वो पूरा वहां पर सुन्न हो चुका था और उसे आगे क्या करना है वो भूल गया था। उसकी जो पैंट थी वो भी गीली हो गई थी क्योंकि उसे पता था कि उसकी एक गलती उसे कितनी बड़ी सजा दे सकती है। उसके बाद क्या था, वो आदमखोर दानव विक्रम की तलाश करता हुआ उस दलदल के इलाके के पास जाने लगा और वही हुआ जिसके बारे में विक्रम ने सोचा था। वो उसका पैर जो था वो उस दलदल में पड़ गया क्योंकि वो भी एक चकमे में आ गया। उसे लगा कि जिस ज़मीन पर वो जा रहा है वो नॉर्मल ज़मीन है, लेकिन वो नहीं थी। उसका एक कदम पड़ते ही उसका आधा शरीर जो था वो दलदल के अंदर धंस गया। उसने अपने आप को बाहर निकालने के लिए अपने हाथ पैर मारना शुरू किए, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं था। वो धीरे धीरे उस दलदल के अंदर घुसता जा रहा था। विक्रम तुरंत अपनी जीप में बैठ गया और अपनी जीप को लेकर वो वहां से काफ़ी दूर आ गया और उस दानव को देखने लगा कि वो पूरी तरह से उस दलदल में डूब रहा है कि नहीं। उसके बाद क्या था, उसने अपनी जो पर्सनल गन थी जिसे वो हमेशा जीप में रखता था उसे निकाला और अंधाधुंध उस आदमखोर के ऊपर उसने फायरिंग कर दी और फायरिंग की वजह से उसका जो उसकी ताकत थी वो कम होने लगी और वो फिर से दलदल के अंदर बहुत अंदर घुस गया। तकरीबन पाँच मिनट चिल्लाने के बाद पूरे जंगल में अपनी चीख को सुनाने के बाद वो आदमखोर उस दलदल में डूब गया और अब विक्रम ने चैन की सांस ली। अब बहुत ही बदतर हालत में विक्रम जो था वो डिपार्टमेंट में पहुंचा। उसके बाद उसने वहां पर देखा तो मातम का माहौल जो था वो बना ही हुआ था क्योंकि इतने लोग मारे गए थे। एक आदमी जो था वो उस बाघ ने ही मार दिया था, बाकी कुछ जो थे उस आदमखोर ने मार दिए थे, इसलिए वहां पर पूरा मातम पसरा हुआ था। यहाँ तक लोग सोच रहे थे कि अब विक्रम भी जिंदा बचा नहीं होगा क्योंकि वो आदमखोर लास्ट में उस विक्रम के पीछे ही भागा है। लेकिन जब डिपार्टमेंट वालों ने विक्रम को जिंदा देखा तो थोड़ा बहुत उनका दुख जो था वो कम हुआ और उन्हें यकीन नहीं हुआ कि आखिर विक्रम जो है वो जिंदा कैसे बच गया। उसके बाद उन्होंने विक्रम से पूछताछ वगैरह करी कि आखिर क्या हुआ, तुमने ऐसा क्या किया, वो आदमखोर का क्या हुआ। तो विक्रम ने सारी बातें बता दी। उसके बाद डिपार्टमेंट वालों को फिर से एक सबूत मिल गया कि विक्रम उस डिपार्टमेंट का सबसे बहादुर ऑफिसर है। विक्रम ने अपने सीनियर्स द्वारा जो मिशन था उन क्रिमिनल्स को मारने का वो तो पूरा कर दिया था, लेकिन जो कुछ भी हुआ था वो विक्रम की मेंटल हेल्थ के लिए वो बिल्कुल भी ठीक नहीं था। विक्रम ही क्यों, जितने भी लोग उस मिशन में थे सबकी मेंटल हेल्थ बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी और सबको छः छः महीने की छुट्टी दी गई और किसी अच्छे से डॉक्टर को दिखाने की भी सलाह दी गई। इस बात को पब्लिक नहीं किया गया क्योंकि फिर से शहर का जो माहौल था वो ख़राब हो सकता था। उसके बाद क्या था, साल भर तक विक्रम भी छुट्टी पर रहा। कई सारे डॉक्टर्स को उसने दिखाया, चेकअप वगैरह हुए और जितने भी लोग थे जिन्होंने ये सब नज़ारा देखा था उनको भी काफ़ी मेंटली प्रॉब्लम हुई, उनका भी बहुत इलाज चला। उसके बाद काफ़ी सालों बाद वो ठीक हो पाए। और यही थी आज की कहानी। मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी को सुनने में ज़रूर मज़ा आया होगा। और हाँ, एक बात ज़रूर बताइएगा, अगर आप विक्रम की जगह होते तो आप क्या करते, इस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हाँ ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.